दोस्तो आज हम लोग बात करने वाले गांगा काविरी एकस्प्रेस के बारे में ओलेडी आप लोगों को टाइटेल और थंबल से पता चली गया होगा तो वीडियो होने वाली बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग वीडियो को पूरा देखे बीना कोई टाइम बेच के फीडियो के आंदर चलके आज कुछ नए जान लेते हैं तो इस तो गंगा काविरी एकस्प्रेस जिसका ट्रेन नामबर है 12669-12670 और अभी कोबिट की वज़ा से 0266902670 स्पेसाल नामबर से टेन को चलाए जा रहा है इस टेन को चलाए गया थी मतलब इनोग्रेटर किया गया था इन दा यार 1 जनुआरी 1984 में ये टेन तामिल नाडो की चेननाए सेंटरल से बिहार की छाप्रा जंक्शन तक चलती है टोटल 2341 किलोमेटर कवर करती है 22 स्टॉप्स लेके 40 घंटे में इस दोरान इस टेन का आपरेज स्पीड रहते है 55 किलोमेटर पर आवर और मैक्स पारिसेबल स्पीड रहते है 110 किलोमेटर पर आवर ये टेन अपनी पूरी याथ्रा के दोरान सातों स्टेट से होकर गुजरती है जैसा कि तामिल नडू, अंध्रपोदेश, तिलेंगना, महाराष्ट्रा, मध्यपोदेश, उत्तरपोदेश एंड बिहार देन साम 5.40 में चिननाई सेंटर से चलके अउन डे थार्ट 11.30 में छापड़ा जांक्शन में पहुँच जाती है इस टेन में एसी फास्ट क्लास, एसी टू टायर, एसी थ्री टायर, स्लीपर क्लास, जेनरल कम अन्रिजब, 20 कोचस देखने को मिलेगा एक में ट्रीकर के साथ टोटल 24 कोचेस के साथ चलती है एटेन, जिसमें से यसी फास्ट कलार का किराया है, बेस चार्जेस 5065 रूपीज, रिसर्वेशन चार्ज 60 रूपीज, सुपरफास चार्ज 75, GST 260, टोटल 5460 रूपीज, सेकेंड एसी का बेस फेयर 2952 रूपीज, रिसर् 3200 रूपीज, रिसर्वेशन चार्ज 2,015 रूपीज, रिसर्वेशन चार्ज 40 रूपीज, सुपरफास चार्ज 45 रूपीज, GST 105 रूपीज, टोटल 2,205 रूपीज, स्रीपर का बेस चार्ज 800 रूपीज, रिसर्वेशन चार्ज 20 रूपीज, सुपरफास चार्ज 30 रूप 50 रूपिस जनरेल का बेस चार्जेस 495 रूपिस सुपर फास्ट चार्ज 15 रूपिस टोटाल 510 रूपिस दोस्तो ये तो रहा इस ट्रेन का किडाया और ए ट्रेन एक बी विकली टाइप का ट्रेन है मतलब हाफ्ते में सिर्फ दो दिन चल थी इस ट्रेन को अपड़ करते साउधन रेलवेस इस ट्रेन का नाम फारात की पवित्रनाती गंगा जो की बारा नसी में स्थी थे और करनाटा को तमेल नाडू की कावेरी नादी के नाम पर रखा गया है इसके अरावी इस ट्रेन में ओन बोर्ट कैटरिंग और एक कैटरिंग की फेसलिटी आप लोगो मिल जाएकि ट्रेन में दोनों तरह की लोकोमोटीव लगाई जाती है मालब इलेक्टिक और डीजेल दोनों तरह की लोकोमोटीव लगता है चेटनाई सेंटर से इटरसी जंक्षन तक राइपूरम शेट का व्याप 7 और इरोर शेट का व्याप 4 लगता है और इटरसी जंक्षन से छापरा जंक्षन तक इटरसी या तो कार्णी शेट का WDM 3A ट्विन्स लोकोमोटीब लगती है ओफारॉल ट्रेन रेटिंग की बात करूँ तो अप और डाउन में इस ट्रेन को अलग-अलग रेटिंग दिया जाता है जैसा कि आप में cleanness good 16 out of 100, punctuality good 16 out of 100, food good 16 out of 100, ticket availability good 16 out of 100, undeserved coaches good 12 out of 100, rail fanning good 16 out of 100, safety good 17 out of 100 तो ओफारॉल एही रहा ट्रेन की जान कर लिए तो हमेसा मुझे एही उमीद रह थी कि एक ही वीडियो में इस ट्रेन की बात करूँ आप में आप लोगों को जादा से जादा जानकर रिश्यार करना उमीद का तो वीडियो आपको आच्छा लगे होंगे अगर आच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए और साइड में जो बेल आइकेन आ रहे उसे भी प्रेस कर दीजे ताकि मैं जब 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 ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डालू सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो अपनी दोस्तों को बेशाथ भी सेयर कीजे और वीडियो डिलेटेड कोई भी सवाल हो तो कमेंट शेक्षन में ज़रूर पूछेगा मैं कोशिच करूँगा जल से जल उसका अंसर देने के लिए तो इस वीडियो में इदना ही मिलते को याक लेने वाले वीडियोस में तब तक आप लोग अपने खिया लगिए जाए